हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ bread gulabjamun. ये ब्रेड से main ingredients bread है और ब्रेड से बनता है और बहुत जल्दी बन भी जाता है। और ये मैं भैया दूज के लिए बनाने जा रही हूँ, तो bhaiyadujspecialrecipe है। तो चलिए देखते हैं bread gulabjamun कैसे बनाते हैं। Bread gulabjamun बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ब्रेड की एट स्लाइसेस लिया है। ऐसे ब्रेड की स्लाइसेस है जो मैंने एट लिया है वो। अब ब्रेड की जो स्लाइस है उसका जो ये ये पोर्शन है ये मैं काट दूंगी, खाली बीच का जो पोर्शन है वही मुझे चाहिए। तो मैं ऐसे इसको काट रही हूँ साइड से। खाली ये बीच का जो पोर्शन है ये हमें लेना है। तो मैं जितना सारा ब्रेड है मैं सबका काट के तैयार कर लेती हूँ। मैंने ये साइड पूरा काट लिया है ब्रेड का। अभी मैं ये ब्रेड को ऐसे टुकड़ा ऐसे ऐसे करके छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेती हूँ और ये मिक्सर जार में डाल दूँगी। इसका हमें पाउडर बनाना है। अभी मैं bread gulabjamun के लिए घर में ही khoya बनाऊंगी। तो मैं पहले khoya बनाने के लिए टू टीस्पून घी इसमें डालती हूँ। आप मार्केट में भी जो khoya मिलता है उससे भी ये बना सकते हो, लेकिन घर में ऐसे बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। या और ये khoya तेल गरम, घी गरम हो चुका है। ये एक कप दूध है, मैं एक कप दूध ये घी में डाल देती हूँ। अब ये हल्का सा गरम होने लगा है। अभी ये एक कप मिल्क पाउडर है, कोई भी मिल्क पाउडर आप ले सकते हो, एक कप। मैं ये मिल्क पाउडर को थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिलाते जाऊंगी, पूरा एक साथ डालना नहीं है, थोड़ा थोड़ा करके मिलाना है। ऐसे ऐसे करके मिक्स करते जाना है, थोड़ा थोड़ा करके। और बाकी जितना मिल्क पाउडर है इसको भी मैं डाल देती हूँ।
आप देख सकते हैं khoya ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है और थोड़ा सा इसको पकाना है। ये khoya बनाने में मुझे पाँच मिनट का टाइम लगा। आप लोग घर पे भी ऐसे इंस्टेंट khoya बना सकते हो, ये बाज़ार से भी अच्छा मिलेगा। ये बनके मेरा khoya पूरा बन के रेडी हो चुका है। मैं अभी गैस को बंद कर देती हूँ। bread को मैंने मिक्सर में ऐसे पीस लिया था। उसके बाद मैंने जो khoya बनाया है, ये khoya को भी मैंने इधर रखा है और इसके साथ मैंने लिया है टू टेबलस्पून मैदा तो khoya, और ये मैंने लिया है one fourth teaspoon baking powder. इसको मैं पहले मिला देती हूँ। उसके बाद ये मैदा, इसको भी मैं डाल देती हूँ और ये khoya, सबको डाल के
চামচটা দিয়ে
इसको अच्छे से मिक्स करना है। और इसमें अगर मिक्स करते हुए आपको थोड़ा सा लग, लगता है कि थोड़ा टाइट हो रहा है, कुछ हो रहा है, तो आप इसमें थोड़ा सा दूध भी ऐड कर सकते हो। पानी नहीं, इसमें दूध ऐड करना है। अभी मैं इसको, इसका एक डो बनाना है, इसको अच्छे से गूंद के। आप देखिए मैंने इस सब कुछ मिला के इसका एक डो बना लिया है ऐसे। आप इसको इस डो से आप जितना बड़ा साइज का बनाना चाहते हो गुलाब जामुन, वैसे ऐसे करके इसको ऐसे हथेली में घुमाकर पूरा ऐसे गोल करना है पहले अच्छे से। आप देख सकते हैं ये गुलाब जामुन का शेप मैंने दे दिया है। अभी हम जब इसको चाशनी में डालेंगे तो ये फूल के थोड़ा बड़ा हो जाएगा। तो मैं ऐसे ऐसे करके बना रही हूँ। आप ये शेप भी दे सकते हो और दूस, दूसरा एक शेप मैं दिखा रही हूँ, ये शेप में भी आप इसको बना सकते हो। ये ऐसे लंबाई शेप है, ऐसे लंबा करके पहले आप इसको गोल करो, फिर इसको आप ऐसे लंबाई शेप में देके थोड़ा सा इसको प्रेस कर देना है। फिर ये शेप में भी आप इसको बना सकते हो, गुलाब जामुन भी बना सकते हो और ये शेप में भी आप बना सकते हो। आप देख सकते हैं मैंने इतना सारा ये बना के रखा है। आप जब ये बनाओगे ना तो हथेली में थोड़ा सा घी ऐसे मसल के, फिर मैं इसको हथेली में ऐसे करके इसको थोड़ा लंबाई शेप में बना दूँ।
গোল শেপ, গোল শেপ।
अब मैं चाशनी बनाऊंगी। चाशनी के लिए मैंने लिया है एक कप चीनी, दो सौ ग्राम के करीब चीनी है इसमें। इसको मैं डाल देती हूँ और इसके साथ एक कप पानी। अब ये चाशनी को ऐसे करके हिलाते जाना है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ इलायची। ये तीन इलायची है जिसको क्रश करके उसका अंदर का हिस्सा मैंने निकाल लिया है, इसको भी मैं डाल देती हूँ। अभी चाशनी को हिलाते जाना है। अब ये दूसरे साइड में, दूसरे गैस में मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है। ये गुलाब जामुन हमें फ्राई करना है। और इस तरफ देखिए आप, मेरा चाशनी बन रहा है। थोड़ा मैं गैस का फ्लेम लो करके रखती हूँ। हमें ये देख लेना है कि ये कितना गाढ़ा हुआ है। ऐसे हाथ में देखे, ऐसे चिपचिपा होने से ही हो जाएगा। हमें तार वाला नहीं चाहिए, खाली ऐसे चिपचिपा होने से ही चलेगा। ये अभी थोड़ा सा और पकाना है इसको। अभी मैं फ्राई होने के लिए दे देती हूँ। तेल गरम हो चुका है। ये जो लंबाई में मैंने फ्राई किया था वो भी मैं दे बनाया था, वो भी मैं दे देती हूँ और ये भी दे देती हूँ। इसको मैं फ्राई लो को मैं लो से मीडियम ऐसे फ्लेम को रखती हूँ। ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं करना है इसको, लो से मीडियम फ्लेम ही रखना है। ये भी हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अभी ये चिपचिपा हो गया है ऑलमोस्ट, ये भी रेडी हो चुका है। ये गुलाब जामुन फ्राई हो चुका है। मैं अब इसमें इसको चाशनी में डाल देती हूँ। अभी कुछ देर के लिए इसको चाशनी में ही रखना है।
देखिए मेरा ये गुलाब जामुन चाशनी में रेडी हो चुका है पूरा। मैंने इसको पंद्रह से बीस मिनट चाशनी में रखा है। अभी मैं इसको उठा लेती हूँ। गुलाब जामुन बन के रेडी हो चुका है। मैंने इसे सर्व कर दिया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है और इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा है। तो आप ये गुलाब जामुन घर पे बना सकते हैं।
मेरी गुलाब जामुन की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आने वाले मेरी हर रेसिपी आप लोगों को आसानी से मिल जाए। और भैया दूज में ये ज़रूर बनाना और भाई को खिलाना। धन्यवाद।